जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, JOB U WANT के इस नए वीडियो में मैं आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से दोस्तों एक बार फिर से आपके लिए बहुत बड़ी वैकेंसी निकल कर आ रही है। दोस्तों यहाँ पर इंडियन कोस्ट गार्ड यांत्रिक नाविक के लिए जो वैकेंसी है दोस्तों वो फिर से आप लोगों के लिए यहाँ पर निकल कर आ रही है। दोस्तों 10 जून से जो है दोस्तों इसका Notification जो है वो जारी किया गया, पोस्ट अपडेट जो है दोस्तों जारी कर दिया गया था और आपका 2 जुलाई से इसका आवेदन जो है वो स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से आपका पोस्ट के यहाँ पर आपका Navik GD, Navik Domestric Branch और यांत्रिक के लिए जो है वो तीन पोस्ट के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने को मिल जाएगा, जिससे रिलेटेड हम इस वीडियो में आपको पूरी की पूरी डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए दोस्तों। तो बनते हैं वीडियो में आगे की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों कोस्ट गार्ड यांत्रिक और यांत्रिक रिक्वायरमेंट यहाँ पर आपको दोस्तों जो इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं तो एप्लीकेशन जो है वो दोस्तों दो तारीख से ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है दोस्तों, और ये जो है आपका वो मेरे प्यारे दोस्तों 16 जुलाई तक आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। एडमिट कार्ड जो है दोस्तों वो अवेलेबल जल्द ही करवा दिया जाएगा और आपका एग्ज़ाम का डेट जो है दोस्तों बहुत ही जल्द दे दिया जाएगा। दोस्तों कोस्ट गार्ड की जितनी भी वैकेंसी होती है वो वैकेंसी जो है आपका बहुत ही जल्द क्लियर कर दिया जाता है दोस्तों। विद इन टू टू फोर मंथ के अंदर दोस्तों वो वैकेंसी को क्लियर कर दिया जाता है। इसीलिए दोस्तों ये वैकेंसी के अंदर आपको ज़्यादा समय नहीं दिया जाता है फॉर्म फिलअप करने के लिए, जैसा कि आप लोग भी देख रहे होंगे दोस्तों। यहाँ पर फ़ी की बात कर लेते हैं तो जनरल और ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए यहाँ पे 250 का चार्ज किया गया है। एससी एसटी कैंडिडेट के लिए यहाँ पर कोई भी चार्ज नहीं है दोस्तों। ये फॉर्म आपका ऑनलाइन है, फ़ी भी आपको ऑनलाइन ही पे करनी पड़ेगी दोस्तों। यहाँ पर आप debit card, credit card, net banking के माध्यम से इस फॉर्म फ़ी को भर सकते हैं आप। मिनिमम एज लिमिट आपका 18 ईयर है और मैक्सिमम एज लिमिट आपका 22 ईयर्स है दोस्तों। अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और अलग अलग यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर टोटल नंबर्स ऑफ सीट भी देखने को हम लोग को मिल रहा है दोस्तों। GD duty Navik general duty GD के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर 260 पोस्ट देखने को मिल रहा है और आप प्लस टू किए हुए हैं और उसमें आपने मैथ और फिजिक्स लिया हुआ था सब सब्जेक्ट, तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। डोमेस्टिक ब्रांच के लिए दोस्तों आपका 50 सीट है और सिर्फ टेंथ पास हैं आप तो इस फॉर्म को आप इजीली भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। और यांत्रिक के लिए जैसा कि आप लोग यहाँ पे जानते हैं, यांत्रिक के लिए दोस्तों जैसा कि टेक्निकल है, इसमें 40 सीट है और टेंथ के बाद आपने डिप्लोमा किया है, जिसको पॉलिटेक्निक किया है दोस्तों, उसमें इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक टेलीकम्युनिकेशन से किया है दोस्तों, तो आप इस फॉर्म को आसानी से भर सकते हैं। यहाँ पर पोस्ट पोस्ट और कैटेगरी वाइज यहाँ पर वैकेंसी हम लोग को देखने को मिल रहा है दोस्तों। जीडी में आपका योर के लिए है दोस्तों 108 पोस्ट, ईडब्ल्यूएस के लिए 26, ओबीसी के लिए सड़सठ, एसटी के लिए 19, एससी के लिए चा-, 40 दोस्तों, और यहाँ पर टोटल 260 होता है दोस्तों। डीएम के लिए दोस्तों डोमेस्टिक ब्रांच के लिए यहाँ पर 23 सीट मिल रहा है आपको देखने को जनरल के लिए, और ईडब्ल्यूएस के लिए 5, ओबीसी के लिए यहाँ पर 17, एसटी के लिए 2, एससी के लिए 3 और टोटल आपका 50 दोस्तों। इसी तरह से यांत्रिक मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है, इलेक्ट्रॉनिक्स है दोस्तों, अलग-अलग ब्रांच के लिए यहाँ पर आपका यांत्रिक के लिए दोस्तों अलग-अलग नंबर्स ऑफ सीट है दोस्तों। ऑलरेडी इसका आवेदन जो है हो रहा है दोस्तों, तो आप लिंक पर क्लिक करके फटाफट जाकर आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं और यहाँ से आप लोग Notification भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, इसका सिलेबस क्या है और भी दोस्तों इससे रिलेटेड सारी की सारी जानकारी आप इजीली यहाँ से ले सकते हैं। तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके दोस्तों लिंक को ज़रूर विजिट करें और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें दोस्तों। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का जो है दोस्तों गवर्नमेंट से रिलेटेड जॉब की जानकारी मैं इस वीडियो पर इसी चैनल पर वीडियो के माध्यम से आपके लिए लाते रहता हूं दोस्तों। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए और ये वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए दोस्तों, जिनको कोस्ट गार्ड में फॉर्म फिलअप करना है दोस्तों, ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।